इमेजिन कर सकते हैं, मैंने अपने इकतालीस साल में कभी ये नहीं सोचा था कि मेरे बच्चों को पोल्यूशन की वजह से छुट्टियां मिलेंगी, और अब आगे आने वाले समय में आपको वाटर लॉगिंग की वजह से भी छुट्टियां मिलेंगी। तो आप इमेजिन कर सकते हैं दिल्ली का स्टेट, और दिल्ली का स्टेट की हालत आप सब जानते हैं, पिछले आठ साल जो सरकार चला रही है दिल्ली को, तो इट इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि अगर हम दिल्ली के लिए अच्छा कर सकें, क्योंकि दिल्ली सिर्फ ना एक सरकार की है ना एक व्यक्ति की है, दिल्ली हम सबकी और हम सबकी जिम्मेदारी यहाँ पर ये बनती है कि सच बोलें, सच सुने और सच दिखाएं भी।
बहुत इंपॉर्टेंट बात की है आपने गौतम, बहुत बुरा लगता है। इनफैक्ट uh, हम सब में काफ़ी ऐसे लोग हैं जो हमें सुन भी रहे हैं जिनके बच्चों को ये एडेड पोल्यूशन ब्रेक मिलने लग गया है। पंद्रह दिन बच्चों के बर्बाद हो जाते हैं, फालतू की छुट्टियां, उन्हें ज़बरदस्ती घर में बिठा दिया जाता है। पहले कोरोना की वजह से बच्चे घरों में बंद थे, अब पोल्यूशन की वजह से कभी कभार होना पड़ता है। लेकिन यहाँ आपने एक इंपॉर्टेंट बात की कि पिछले आठ साल से जो सरकार है उसकी वजह से दिल्ली की आज ये स्थिति हो गई है। पिछले पंद्रह साल से जो BJP म्यूनिसिपैलिटी को चला रही है उसकी क्या भूमिका रही है यहाँ तक पहुंचाने में?
देखिए, मैं आपको बताता हूँ, पिछले पंद्रह साल का तो मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, क्योंकि मेरे को सिर्फ साढ़े तीन साल हुए हैं, तो मैं अपने साढ़े तीन साल के टेन्योर की आपको ज़रूर बात कर सकता हूँ, क्योंकि आप अगर मुझे पीछे लेके जाएंगे कि नाइनटीन एटी थ्री में क्या हुआ था, वो मैं उसके बारे में जवाब नहीं दे सकता। पिछले साढ़े तीन साल में MCD ने क्या-क्या अच्छे काम किए। आप खुद इतना बड़ा नेटवर्क चलाते हैं, आप खुद जाके देख सकते हैं गाजीपुर पहाड़ को कि क्या वो नीचे आया है या नहीं नीचे आया। आप यहाँ पर जितने भी लोग बैठे हैं वो जाके देख सकते हैं किस तरीके से वहाँ पर काम हो रहा है। उसके अलावा बीस ट्रॉमल मशीन्स वहाँ पर दिन रात चल रही है। दो हज़ार से लेके बाईस सौ मैट्रिक टन कूड़ा रोज़ जाता था, जाता है वहाँ पर। पहले छह सौ मैट्रिक टन कूड़ा ख़त्म होता था, आज तीन हज़ार मैट्रिक टन कूड़ा ख़त्म होता है। और मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि अगले तीन साल में गाजीपुर पहाड़ ख़त्म होगा। लेकिन अगर आप मुझसे ये MCD की जहाँ बात हुई कोरोना के वक्त पे, या फिर जो स्प्रिंकलिंग मशीन्स ली गई है वो सारी MCD नहीं ली गई है। जो डेंगू के खिलाफ लड़ाई लड़ी जाती है वो MCD ही लड़ती है। मैं ये नहीं कहता कि हमने सब कुछ अच्छा किया है, लेकिन ये जो दिखाया जाता है ना कि MCD की वजह से दिल्ली की स्थिति है, ये बहुत गलत चीज़ है। पिछले आठ साल में जो लोग हमारे ऊपर ये सारे इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि सिर्फ MCD की देन है, चाहे वो पोल्यूशन हो, चाहे वो वाटर लॉगिंग हो, चाहे वो कूड़े का पहाड़ हो, जो व्यक्ति आज कूड़े के पहाड़ का मुद्दा उठाता है वो व्यक्ति उसी रूट से, उसी रूट से ओथ लेने गया था और आठ साल उसको वो कूड़े का पहाड़ नजर नहीं आया। आठ साल बाद नजर आया। जब ओथ लेने जा रहे थे तब भी तो वो कूड़े का पहाड़ था, और आठ साल बाद जब आज MCD के चुनाव आते हैं तो आप उस कूड़े के पहाड़ पे जाते हैं।
आ,
मुख्यमंत्री हैं आप दिल्ली के।
तो इसीलिए आपने उन्हें चुनावी मेंढक भी बोला है, जब मौसम आता है तब बाहर निकलते हैं, नहीं तो दुबक के बैठ जाते हैं।
देख, देखिए, मैं ना इन इस तरीके की राजनीति में बिलीव करता नहीं। बहुत चीज़ें मुझे भी बोली गई पिछले साढ़े तीन साल में, बहुत बहुत चीज़ें, बहुत इल्ज़ाम भी लगाए गए, लेकिन दिल्ली को इल्ज़ाम की ज़रूरत नहीं है, दिल्ली को काम की ज़रूरत है, दिल्ली को नेता की ज़रूरत नहीं है, दिल्ली को बेटे की ज़रूरत है जो दिल्ली के लिए इमोशनल हो सके, जो दिल्ली के लोगों के बारे में सोच सके।
तो इमोशनल कार्ड पे ही तो खेलते हैं अरविंद केजरीवाल, ये तो आपने खुद भी नोटिस किया होगा।
मैंने तो आपको मैंने तो आपको बड़ा साफ बोला है कि आठ साल पहले जब ओथ लेने गए थे तो गा, गाजियाबाद से उसी रास्ते से गए होंगे ना, और आज आठ साल बाद याद आई उस कूड़े के पहाड़ पे जाने की।
बीच में मैंने मैंने देखा कि आपने भी ट्वीट भी किया था इस बारे में कि मैंने खुद आठ बार केजरीवाल साहब को बुलाया कि आप आओ गाजीपुर लैंडफिल साइट पे देखो मेरे साथ और हम दोनों मिलकर काम करेंगे। उस जो आपने इनिशिएटिव लिया उसका आपको क्या परिणाम मिला, कैसे उन्होंने डील किया?
देखिए, मैंने 2020 में लेटर लिखी थी और सिर्फ ये लेटर लिखी थी, उस टाइम पे कोई MCD के चुनाव नहीं थे, कोई दिल्ली का चुनाव नहीं था। और मैंने वो लेटर इसलिए लिखी थी क्योंकि मैंने अपने जब इलेक्शन कैंपेन में जब मैं पहली बार गाजीपुर के आसपास गया था, तो जब मैं एक परिवार के घर पे गया तो एक माँ ने और एक बच्चा था वहाँ पर, वो अपनी बालकनी में लेके गए और मैं वहाँ पर पाँच मिनट नहीं खड़ा हो पाया था। उन्होंने मुझे पानी पिलाया, काला पानी था। वो कहते हैं हम अपने बच्चे को इस तरीके की हवा और इस तरीके का पानी पिलाते हैं। तो मैंने उनको वो प्रॉमिस किया था कि मैं चुनाव जीतूँ या नहीं जीतूँ, मेरी जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि मैं दिल्ली में पैदा हुआ हूँ, दिल्ली के लोगों के लिए मेरा इमोशनल टच है।